चात्राओं को नीडर और निर्भिक होकर आगे बढ़ने के लिए उनको प्रेरीत करने के लिए हक की बात जलाधिकारी के साथ कारेकरम का आउजन किया कारेकर में हाइस्पूल और इंटर्मेडियर के चात्राओं ने जलाधिकारी शुब्रांत शुकला और कनौज पलिस अदिक्षक अमित कुमार आनन से अपनी हक की बात की उन्होंने अपने क्षेत्र में अपनी समस्याओं को जलाधिकारी और स्पी से साजा किया दोनों अधिकारियों से चात्राओं को अच्छे अच्छे सुझाओं मिले और उनसे किसी भी परिस्तिती में हाड़ न मानने और लड़कर आगे बढ़ने की सला भी मिले महिला संबंदित अपराधों पर नियंतरन लगाने और महिलाओं को अपराधों से लड़नी के प्रेणा देने के लिए स्कूली चात्र चात्राओं को उनके आने वाले जीवन को अच्छा बनाने के लिए हक के बात जिला देकारी के साथ कारिकर्म का आयुजन किया गया इस कारिकरम की थीम जिजक तोड़ो करें अपने हक की बात की थीम पर छात्राओं से बात की गई और उनसे उनके मन की बात जानी गई कारिकरम में जिले के दो सबसे बड़े अधिकारियों को अपने साथ देख छात्राओं जहजिती ही चात्राओं ने खुल कर DM और SP से अपने मन की बात कही एक चात्रा ने बोला कि उसको पढ़ने लिखने में कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है तो एक चात्रा ने कहा कि दास्ते चलते उनको मन चलो द्वारा छीटा कश्री का सामना करना पड़ता है ऐसे में जलाधिकारी ने उनको किसी भी परिस्तिते में हार ना मानने और अपने गोल पर डटे रहने का गुरुमंत्र दिया और परिस्तितियों से लड़ने की प्रियरना दी महिलाओं चात्राओं को बहुत लाब मिलता है VSP ने कहा कि इस तरह के कारकरम के आयोजन से महिलाओं, छात्राओं को बहुत लाब मिलता है वो सीरे हम लोगों से पनी समस्या बता सकते और हम उनका समाधान जल्द से जल्द करते थे हैं ऐसे में इस कारकरम के माध्यम से महिलाओं को आगयाने के लिए प्रेरित किया है आज मिशन शक्ति के अंतरगत हक के बाद का प्रोग्राम आयोजन किया गया था इसमें स्पूली छात्राइ यहां पर आई हुई है इसमें डियम करणोच और मैं इसमें करणोच यहां पर इनके साथ समभाद किया गया और किस तरह से इनकी जो समझ्याए हैं और बातर तरीका संबोग सोसाइटी में जो समझ्याइ उनको डील कर सकते हैं इनकरेज भी किया गया कि आप लोग जो जागरुक है आसपास के अपने छेत्र में या जो आपके सोसाइटी में महले में है उनमें आप किस तरह से आप पॉजिटिवली अपना योगदान दे सकते हैं साथ ही इनके जो स्कूली जीवन या बविश्य में जो कैरियर के उपरचुनिटीज है उसके बारे में भी डिसकेशन किया गया एक बहुत ही फ्रूटफुल ये संबाद कारिक्रम रहा और मुझे आशा है कि बविश्य में ये लोग और बहतर अपने सोसाइटी आज मिशन सक्ती के बैनर के तले और महिला कल्याने बाहा के दौरा ये सही फ्रूप से हकी बात का एक कारिक्रम यहाँ पर आयुजित किया है इसमें हमारे हाई स्कूल इंटर की कुछ वालिकाय है इन लोगों से हम लोगों गोने आच दो घंटे इंटरैक्ट किया है इनके बहुत तारे इस्यीन चूस हैं जीवन कैसे अच्छा बना सकते हैं केरियर के बारे में क्या है सुरक्षा के बारे में है सरकार की बहुत सारी योजनाए है इसके बारे में तो वालिकाओं महिलाओं के लिए सुरक्षा स्वावलंबन सिख्षा स्वात कई आयामों को समेटे हुए जो प्रयास हो रहे हैं उसके बारे में इन से चर्चा हुई इनक बड़ा ही अच्छा काईकरम यहां पे रहा है, बहुत सारा हम लोगों ने इनको लिटेचर भी दिया है, टाकि वो लोग जाके आप आसानी से अपने अच्छे वातावरन को भी महसूल कर सकेंगे, कहीं कोई समस्या होगी तो उसको रिपोर्ट करेंगे अथार्टीज को ताकि कहीं कोई अगर परिशानी कर रहा होगा, तो उसको भी हम लोग कारवाई करेंगे। चुप्टी तोड़े, तो उनको हम लोग इस तरह से इंकरेज कर रहे हैं कि आप लोग अब दविये नहीं, अप दरिये नहीं, अपना हिचक तोड़िये और अपनी बात रखिये, आगे बढ़िये, तो उसी के दिशा में ये प्रयास है, आज ये कलेक्टेट नेविल पर कि में बाजार में जा रहे हैं, बहुत सारे प्रोरंग है, पुलिस vivika के दोरा मेला का लियार जुआ के द्वारा चलाए जा रहे हैं, तो उसकी awareness की जा रही ताकि सब जागे, और जो उनमें जिजक हैं, वो खतम हो, अपनी बात आगे रख रखें बाकि तो उनको फिर कोई सम किया सर से सर ने हम लोगों को बताया है कि मैला सरसक्ते करार में तो लोगों को किस तरह से हelnorie मिलते हैं और बहुत सारे सुबदा यह मिल रही है अधी प्रेक्रायम के लिए वे उर प्रोसायद किया और पताया भी ए हुए तो आपने हग की बात कैसे करते हैं? मतलब कुछ लड़कीयां होती है जो लड़नाई पाती हैं और लोग नहीं होसे नहीं बोल पाती है और वहम वहां पर सामने नां बहुता पाने तो मैं निख रोगता थैसे तरह से हढ़ने कि या वो लोग अपने नाम ना बता के और बिना नाम की मतलब चिर्टे दें तो उन लोगों की इस तरह की से हैल्ट कर दियाती है कि मतलब उसमें नाम कुछ नहीं होता है बट वहां का वह इस सिथान का नाम और मतलब जहां पर यह होता है उस जगह का नाम होता है तो वहां प झाल झाल